नमस्का दोस्तों बहुत बहुत स्वागात दोस्तों बात करें दिल्ली विधान सबस्चुनाओं की जहाँ पे जब आप ये वीडियो देख रहे हो तो दिल्ली में चुनाओं प्रिशार का सोर्स थम चुकाया हो ही बात करें दिल्ली वासी विधान सबस्चुनाओं के लिए बोटिंग आठ तारीक को करेंगे और राजनीतिक पार्टियों को इंतियार होगा 11 फरवरी का जिस दिन नतीजे आएंगी वहीं बात करें अकर जो विधान सबस्वा चुनाओं 2015 की तो जीत का थहल का मचाने वाली आमादमी पार्टी अर्विंद के जिरिवाल के चेहरे पर ज रही कि उनके निधन के बाद जो खाली जगह रहे गई थी उसको भरने में अभी तक नाकाम रही दिल्ली में 70 विधान सबस्वा सीटे हैं पिछले चुनाओं में आमादमी पार्टी ने रिकार्ड सत्तर में से 67 सीटों पर जीत हासिल की थी लेकिन क्या इस बार आमानमी पा पर बहुत हम बैठाने वाले इसको देखेंगे तो आए ओपिनियन पॉल को देखते हैं तो सबसे पहले हम बात करें वही लोगसाबा जो नतीजह आया था 2019 की उसमें दिल्ली में लोगसाबा में टूटल साथ सीटे आती है तो बीजेपी को टूटल भात करें साथ के साथों सीटों पे कबजा किया था और यही बार बार बीजेपी बोल रही है कि हम 40 से 45 सीटे जीतेंगे और आकड़ा जो है वो लोगसाबा चुनाओं 2019 का दिखा रही है अलाकि एक सर्वी ये भी हुआ कि आप अगर जो अभी लोगसाबा चुनाओं होते हैं तो किसको ओड़ देते है तो आएए अब देखते हैं क्या कहता है जनता का ओपिनियन फोल क्या कहता दिल्ली का दिल और किस बार इसको दिल्ली वाले मुखिमंत्री बनाने वाले हैं तो बात पर जो दिल्ली विदासाब चुनाओं 2020 में किस पार्टी को कितने सीटें मिल सकती है इसको लेके किस पार्टी को वोट देने वाले तो इनकी संक्या 11 परसंट है यह जिस और भी जाएंगे उनका यहां पर कल्या हो सकता है तो बात कर लेते हैं अगर जो इस ओट परसंटेज को सीटों में करवर्ट करें तो किस पार्टी को कितनी सीटे जाती हुई नजार आरे हैं तो हम ब बात करें बीजेपी की तो बीजेपी के खाते में 12 से 14 सीटे जा सकती हैं कॉंग्रेस का एक फिर से नुल हो सकता यानिकी खाता नहीं खुलने वाला है तो दोस्तों यह था दिल्ली का ओपेनियन पोल बने रही हमारे साथ दिल्ली चुनाव की पलपल के ब्रेट के लिए मिल